मिसाइलों से लदा हुआ ये हलिकॉप्टर कुछी सेकंड्स में आसमान में उडान भरता है और इसके उडान भरने के बाद ही जो तस्वीरे सामने आती हैं वो दिल दहला देने वाली होती हैं पहले आप वीडियो देखिए कि किस तरह से ये हलिकॉप्टर अपनी उडान के बाद भारी तबाही मचा रहा है अपनी उडान के कुछ मिंटो बाद ही जब ये भीशन तबाही मचाना शुरू करता है तो दुश्मन के खेमे में खलबली मच जाती है अब आप भी सोच रहे होंगे कि ये कौन सा हलिकॉप्टर है जो चंद सेकंड में ही इस तरीके से तबाही मचा रहा है दरसल ये तबाही मचाने की तस्वीरे सामने आई है रूस यूकरेन युद्ध से और ये हलिकॉप्टर है रूस का के फिफ्टी टू एलिगेटर हलिकॉप्टर ये वो विद्वन्शक हलिकॉप्टर है जो भीशर तबाही मचा रहा है और यूकरेन की कमर तोड़ रहा है उसके टैंक्स को नेस्तानबूत कर दे रहा है तस्वीरों में भी आपको दिखाई दे रहा है कि किस तरीके से हलिकॉप्टर मिसाइल लॉंच करता है और ये कुछी पल में मिसाइल उड़ते हुए टैंक्स से जाकर तकराते हैं और फिर पूरा का पूरा टैंक आग के गोले में तबदील हो जाता है के 52 एलिगेटर हेलिकॉप्टर है रूस की सेना का ये सबसे ताकतवर हत्यारों में से एक है इसकी प्रभवसाली उड़ान इसे खास बना देती है दुश्मन को भारी नुकसान के लिए ये जाना जाता है काफी उचाई और तेज रफ्तार में सक्षम एलिगेटर रूस के लिए फ्रफिर में दो सीटों वाला अटैक हेलिकॉप्टर है ये अपाचे की तुल्ना में ज्यादत आकतवर है ये एलिगेटर हेलिकॉप्टर एंटी शिप मिसाइल्स की रेंज से कहीं जादा है जबकि इसमें अपाचे की तरह ही कवच और हवा से हवां मार करने वाली इसकी कीमत करीब 16 मिलियन अमेरिकी डॉलर बताई जाती है अलिगेटर की फ्लाइट रेंज 520 किलोमीटर जबकि अधिक्तम रफ्तार 310 किलोमीटर है इसका अधिक्तम भार 10.8 तन यानी 10,800 किलोग्राम 16 मिटर लंबा अलिगेटर पीछे की ओर 90 किलोमीटर पति घंटा जब इसमें अत्याधूनिक रडार और निशाना साधने वाले सिस्टम लगे हुए हैं इसके वेकलपिक स्टिंगर और साइडवाइंडर मिसाइल इसमें हवा से हवा में हमला करने में भी सक्षम बनाते हैं पुल मिलाकर जो तस्वीरे रूस युक्रेन युद्ध के बीच आ रही है वो रूस की ताकत को दिखाने के लिए काफी है कि किस तरीके से रूस का इकलोता ये हलिकॉप्टर पूरे युद्ध के मैदान में भीशन तबाही मचाए हुए हैं ब्यूरर रिपोर्ट भारत तक झाल झाल